गौरी एक्स्पैंशन खुली खदान वर्धा घाटी कोईला क्षेत्र के गौरी ब्लोक में स्थित है ये बल्लारपूर कॉलेरी के दक्षिन पश्चे में स्थित है और चंद्रपूर जिले की राजुरा तहसील में सास्ती खुली खदान के निकट है यह खुली खदान वेस्टरन कोल फिल्ड्स लिमिटेड के बल्लारपूर क्षेत्र के अंतरगत आती है गौरी इक्स्पेंशन खुली खदान 1991 से शुरू है यहां के कोल सीम की मोटाई 14 मीटर तक की है तथा यहां का कोईला जी टैन ग्रेड का है यहां कोईला खनन, हाइड्रोलिक एक्सकेवेटर तथा डंपर द्वारा किया जा रहा है सुरक्षा विभाग की निग्रानी में डीजी एमेस द्वारा निर्धारित सुरक्षा दिशा निर्देशों का पालन किया जा रहा है पर कुछ दुरगटनाएं अप्रासंगिक होती हैं और ऐसी ही एक गंभीर दुरगटना गौरी एक्सपैंशन खुली खदान के डंपर पार्किंग यार्ड में घटित हुई दिनांग 16 अप्रैल 2021 के दिन सुभा करीब 8 बचकर 15 मिनिट पर डंपर मेंटेनेंस टीम पार्किंग यार्ड में मौजूद सभी डंपरों को चेक कर रही थी तभी डंपर मेंटेनेंस टीम ने पाया कि डंपर नंबर 60502 BH60M में इंजिन ओईल की कमी है इसलिए EP फिटर श्री श्यामराव मुसाले डंपर को पार्किंग यार्ड से डंपर मेंटेनेंस शेड में लेकर आए उन्होंने डंपर में इंजिन ओईल टॉप अप किया और डंपर को वापिस पार्किंग यार्ड में पार्क करने है तू जाने लगे सुबह की शिफ्ट होने की वज़ा से आरसी ओफिस और मैनेजर ओफिस में चहल पहल थी और सभी कर्मचारी अपने काम में व्यस्त थे मैनेजर ओफिस और आरसी ओफिस से थोड़ी ही दूर में डंपर पार्किंग यार्ड है इपी फिटर श्री श्यामराह मुसाले जी इसी पार्किंग यार्ड में डंपर को पार्क करने जा रहे थे उन्होंने पार्किंग याड की ओर डंपर को मोड़ा और वहां पहले से ही खड़े दो डंपरों के बीच इस डंपर को पार्क करने के मकसद से डंपर को ले जाने लगे तभी उनका अंदाजा गलत हो जाने के कारण उनके डंपर की रेलिंग बगल में खड़े डंपर के पिछले हिस्से से टकराई जिसकी वजह से जोर की आवाज आई जिसे में ओफिस के पास खड़े कुछ लोगों ने सुना और वे चिलाने लगे दूसरे डंपर से टकराने की आवाज और लोगों को चिलाते देख एपी फिटर श्रीश्यामराव मुसाले गड़ड़ा गए और डंपर को रोकने के लिए ब्रेक पर पैर रखने की जगह उन्होंने एकसिलेटर पर पैर रख दिया जिसकी वज़ा से डंपर की रफ्तार बढ़ गई और डंपर सामने लगे बर्म पे चड़ गया तथा वहां लगे पेड और तारों की फैंसिंग को तोड़ते हुए मैनेजर ओफिस और आरसी ओफिस की दीवाल से टकरा कर रुख गया डंपर के दीवाल से टकराने की वज़ा से मैनेजर ओफिस और आरसी ओफिस की दीवाल गिर गई तथा टीन की चड़ भी बुरी तरह से क्षति ग्रस्थ हो गई कुछ लोग वहां से निकलने में कामयाब हो गए तथा टीन की चड़ भी बुरी तरह से क्षति ग्रस्थ हो गई लेकिन ओवर्मेन श्री जय प्रकाश माहातो तथा डिप्टी मैनेजर माइनिंग श्री कौशलेंद्र प्रसाथ गंभीर रूप से घायल हो गए जिन्हें तुरंत उपचार के लिए बलारपुर क्षेतरी होस्पिटल में ले जाया गया अगर ईपी फिटर श्री शामराव मुसाले जी ने अपने काम को सावधानी पूर्वक किया होता तो यह गंभीर दुर्घटना डाली जा सकती थी सुरक्षित कारिय प्रणाली केवल अधिकरित व्यक्ति ही डंपर चलाए डंपर ओपरेटर कार्य का विबरण सक्षम अधिकारी या सुपर्वाइजर से ले डंपर का निरिक्षण करें तथा विभिन प्रणालियों, उप प्रणालियों तथा रक्षात्मक युक्तियों की जाज करें एयर प्रेशर, इमर्जन्सी स्टेरिंग, ब्रेक्स की हालत, इंजिन ओयल प्रेशर गेज, वाटर टेंपरेचर गेज, ट्रांस्मिशन प्रेशर गेज, आधि को चेक करें सभी सुरक्षा उपकरण ठीक से काम कर रहे हैं या नहीं, यह सुनिश्चित करें ओपरेटर हमेशा स्वयम सुरक्षा साधन पहण कर वाहन चलाएं डंपर की गती हमेशा नियंत्रण में रखें, तथा 20 किलो मीटर प्रती घंटा निर्धारित गती सीमा में डंपर चलाएं पार्किंग याड में डंपर की गती सीमा पांच किलोमीटर प्रती घंटा से अधिक ना हो डंपर खड़ा करते समय लीवर न्यूट्रल कर दें और ओट लगा दें डंपर में खराबी आने से उसे ना चलाएं खराबी की जानकारी, सक्षम अधिकारी या परियवेक्षक को दें तथा लॉक बुक में दर्च करें और हस्ताक्षर करें डंपर आगे बढ़ाने के लिए दो बार और पीछे हटाने के लिए तीन बार होर्न बजाएं और पीछे का भाग साफ दिखने पर ही डंपर रिवर्स करें पार्किंग याड में दो डंपर के पीछ में कम से कम तीन मीटर की दूरी रखें डंपर पार्किंग इस प्रकार करें कि डंपर का मोवमेंट भारी भीड़ वाली जगह की ओर ना हो पार्किंग याड में तीनों बाजू से परियाप्त उंचाई और चौडाई के बर्म बनाए डंपर को पार्किंग याड में सुरक्षित पार्क करने के बाद पार्किंग ब्रेक अवश्य लगाए और दो मिनिट आइडल रखने के बाद ही इनजन बंद करें डंपर पार्किंग करते समय जल्दबाजी या लापरवाही ना करें कार्य के दोरान मोबाईल फोन का उप्योग ना करें नशीले पदार्थों का सेवन ना करें ड्यूटी पर ना सोहें रेगुलेशन वन जिरो नाइन के अधीन बताय गए या तायार्थ नियमों का पूर्ण रूप से पालन करें झालन करें